Hello my dear students, I am Saurabh Kumar Pandey, teaching for various UPSC, SSC and other state exams from last more than 10 years. तो जो हमने एक, एक सीरीज़ रखी थी सेशन की, आज उसका तीसरा लेक्चर है। जो हमने एक सीरीज़ रखी थी आज उसका तीसरा लेक्चर है। ट्वेंटी फर्स्ट को हमने शुरू किया था इसी चैनल पर। एक सेशन ट्वेंटी फर्स्ट को हुआ, एक ट्वेंटी सेकेंड को हुआ, एक ट्वेंटी थर्ड को आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो जो भी नए स्टूडेंट हैं उनको मैं एक बार हल्का सा आइडिया दे देता हूँ कि जिस एग्ज़ाम की भी वो तैयारी करना चाह रहे हैं वो चीज़ें कहाँ पर अवेलेबल हैं। वॉइस वगैरह सबको ठीक आ रही है? एक सेशन ट्वेंटी फर्स्ट वॉइस क्लियर है, वीडियो भी क्लियर है बिल्कुल। ट्वेंटी फर्स्ट को जो सेशन हमने रखा था वो यूपीएससी सिविल सर्विसेज के बारे में था। बिगनर को किस तरह से अप्रोच करना है, इस एग्ज़ाम के बारे में किस तरह सोचना है। ट्वेंटी फर्स्ट को सेशन हमारा इसके बारे में था। ट्वेंटी सेकेंड मतलब कल जो हमने सेशन लिया था उसमें हमने चर्चा की थी SSC JE, CGL, UPPCS, ये कुछ एग्ज़ाम की हमने चर्चा की थी कल। और यूपीपीसीएस में एक अपडेट ये है, कल मैंने आपसे एक बात कही थी कि इसमें ऑप्शनल जो है जल्दी ही ये खत्म होने की बात चल रही है कि ऑप्शनल खत्म हो जाएगा, ऑलमोस्ट ये फाइनल है। आज देखो न्यूज़पेपर वगैरह में वो डिटेल आ भी गई है। तो यूपीपीसीएस में जो एक ऑप्शनल था वो भी खत्म हो गया। एक पॉइंट तो हम इस पर चर्चा कर लें जरा, फिर हम आगे बढ़ें। एक ऑप्शनल लेना था, देखो सिविल सर्विसेज में और यूपीपीसीएस में दोनों में ही एक ऑप्शनल होता था जिसके दो पेपर होते हैं, एक ही ऑप्शनल के दो पेपर। सिविल सर्विसेज में अभी है, यूपीपीसीएस में जो एक ऑप्शनल था वो खत्म हो गया, उसकी जगह जीएस के दो पेपर ऐड कर दिए। तो यूपीपीसीएस में मेंस में जीएस के जो चार पेपर थे और दो ऑप्शनल के पेपर थे, वो दो ऑप्शनल पेपर मतलब एक पे ऑप्शनल के दो पेपर होते थे, वो एक ऑप्शनल के दो पेपर खत्म होकर दो जीएस के पेपर ऐड हो जाएंगे। तो यूपीपीसीएस मेंस में जीएस के चार पेपर तो पहले ही थे, एक ऑप्शनल था उसके दो पेपर थे, तो एक ऑप्शनल के दो पेपर की जगह अब यहाँ पर रिप्लेस होकर दो जीएस के पेपर आ जाएंगे। ठीक है, ये छह पेपर होगा यहाँ पर मेंस में। ऑप्शनल वाला काम यहाँ खत्म। इसीलिए टेक्निकल वगैरह जब आप ऑप्ट करते हो, थोड़ा सा मैं इसके बारे में आपको बता दूं, टेक्निकल वगैरह जब आप ऑप्ट करते हो थोड़ा सा डर इसी बात को लेकर रहता है, क्योंकि ऑप्शनल अब सिविल सर्विसेज में भी कई समय से ये बात चल रही कि आगे जाके सिविल सर्विसेज में ऑप्शनल खत्म ना हो जाए। अब अगर कोई बच्चा टेक्निकल ऑप्ट किया है और सिविल सर्विसेज में ऑप्शनल खत्म हो गया तो वो तैयारी तो बेकार हो जाएगी। तो इसीलिए मैंने बोला था आपसे ऑप्शनल को बहुत सोच समझ के लेना चाहिए।
ऑप्शनल बहुत सोच समझ के ऑप्ट करना चाहिए। हालांकि सिविल सर्विसेज में मुझे लगता है इस बार एकदम तुरंत तो चेंज नहीं होगा, पर आने वाले समय में हो सकता है कि सिविल्स भी इसी लाइन पर ऑप्शनल को ख़त्म करे। चर्चा कुछ समय से है इसको लेकर भी, ठीक है। जीएस वाले जो सब्जेक्ट है वो सेफ बैट रहता है। जीएस में भाई चेंज करेगा तो जीएस में कुछ ऐड करेगा मान लो, तो ऑप्शनल जब दो तीन महीने तैयारी हो जाती है उसके बाद ऑप्शनल की बात आती है, उसके बाद तय करना चाहिए। बहुत शुरुआत में ही ऑप्शनल लेकर सोचने, अब ऑप्शनल मान लो टेक्निकल कोई ऑप्शनल ले रहा है तो बहुत शुरुआत में टेक्निकल ऑप्शनल और ईएस के लेवल पे भी नहीं पढ़ा, टेक्निकल में कमांड नहीं है, कैसे डिसाइड करेगा? उसको तो बहुत ज़्यादा पड़ जाएगा टेक्निकल। ईएस वगैरह मेंस के लेवल पे तैयार कर रखा है पहले, उनके लिए ईजी है क्योंकि उनका पहले पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो ऑप्शनल को बहुत सोच समझ के तय करने की ज़रूरत है कि हमें ऑप्शनल किसके साथ जाना है किसका नहीं। फिलहाल यूपीपीसीएस की जो अपडेट है वो मैंने आपको बता दिया। और ट्वेंटी थर्ड आज हमारा जो सेशन है इंजीनियरिंग सर्विसेज के बारे में और आपकी जो भी क्वेरीज वगैरह हैं उनको भी कवर करेंगे। इंजीनियरिंग सर्विसेज के बारे में और जो क्वेरीज वगैरह हैं उनको भी कवर करेंगे। पर मेरा कहना जो सबसे मेन पॉइंट है कि ऑप्शनल वगैरह आप लोग कोचिंग वगैरह के कहने पे मत डिसाइड किया करो, अपने आप से तय करना आपको ऑप्शनल कौन सा लेना है कब। कोचिंग वगैरह के कहने पे नहीं कि किसी ने कह दिया और आप उनको फॉलो करके ऑप्शनल आपने ले लिया और आपको इंटरेस्ट ही नहीं आ रहा कुछ समय के बाद। तो ये सब खुद डिसाइड करना चाहिए, कुछ समय की तैयारी के बाद ये क्लियर होती है बात। एक बच्चा क्या लिख रहे हैं, एसएससी वाला लिंक ओपन नहीं हो रहा है। बेटा एक्चुअल में हुआ क्या, व्हाट्सएप पे मैंने दो ग्रुप बनाए थे। देखो मैं एक पॉइंट यहाँ बता दूं आपको, अपडेट वगैरह आपको कहाँ से मिलेंगे। सबसे पहले तो यूट्यूब वाला चैनल जो है, नोटिफिकेशन और कर लोगे, सब्सक्राइब कर लोगे तो जो भी सेशन होंगे अपडेट होगी आपको पता चल जाएगा। पहला तरीका तो ये। दूसरा, टेलीग्राम वाला चैनल जो है मेरा सौरभ जनरल स्टडीज़ के नाम से, यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में लगा भी देंगे उसको, यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल देगी टीम। तो सौरभ जनरल स्टडीज़ जो टेलीग्राम वाला चैनल है उसका लिंक यहाँ यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर अभी अवेलेबल नहीं होगा तो कुछ टाइम सेशन के बाद आप देख लेना। तो Telegram Channel जो है उस पर आपको अपडेट मिल जाएंगी, जो भी लेक्चर वगैरह चल रहे हैं। भाई यूट्यूब नोटिफिकेशन ऑन कर लोगे, सब्सक्राइब कर लोगे, वहाँ से अपडेट आ जाएगा। टेलीग्राम का जो लिंक है मैंने फेसबुक वगैरह सब जगह शेयर कई बार कर भी रखा है। यदि आपको नहीं भी पता चला तो यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन से देख लेना, मैं सारे लिंक इसमें डलवा दूंगा, यहीं से आपको पता चल जाएगा। उसके अलावा व्हाट्सएप के मैंने दो ग्रुप बनाए थे। अब जैसा रिस्पॉन्स था मुझे खुद भी उतनी उम्मीद नहीं थी। तीसरा दिन है ग्रुप बनाए हुए। व्हाट्सएप पे दो ग्रुप बनाए थे, एक मैंने यूपीएससी सिविल सर्विसेज के लिए ग्रुप बनाया और एक मैं एक मैंने बनाया था Sscje CGL, rrb इनके लिए ग्रुप। अब मुझे भी ये पता चला कि व्हाट्सएप में जो ग्रुप बनाते हैं 1024 मेंबर का लिमिट होता है इसका। 1024 इसका एक ही दिन में एक्सीड हो गया, दूसरे दिन इसका भी एक्सीड हो गया, दोनों अपने अपने लिमिट क्रॉस कर गए। फिर उसमें एक फीचर था कम्युनिटी, कम्युनिटी पे शिफ्ट किया, उसमें एसएससी 2000 तक मेंबर इसमें एक्सेप्ट किया इसने, तो इसकी भी लिमिट ओवर हो गई। और सिविल सर्विसेज वाले की भी आज मुझे लगता है आज ये भी कंप्लीट हो जाएगा। तो दोनों के दोनों ग्रुप ये पूरे भर गए। टेलीग्राम में ये चक्कर नहीं है, तो टेलीग्राम में तो ऑलरेडी आप देखोगे साढ़े बाईस हज़ार के आसपास पहले लोग कनेक्ट हैं। तो आप क्या करो, अब इसमें तो लिमिट है नहीं, ये तो भर गया पूरा टेलीग्राम। और जो भी मैं शेयर करता हूँ व्हाट्सएप ग्रुप पे भी शेयर करता हूँ, साथ में टेलीग्राम पे भी शेयर कर देता हूँ सारी चीज़ें। तो आप टेलीग्राम पे जुड़ जाना, टेलीग्राम पे अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो जो बच्चे ये कह रहे हैं कि एस एस सी जे ई वाले में हम ऐड नहीं हो पा रहे, कोई दिक्कत नहीं है, आप टेलीग्राम वाले पे ऐड हो जाइएगा। यूट्यूब में आप ऑलरेडी जुड़े ही हो, तो जो भी अपडेट मैं ग्रुप में डालूंगा वो अपडेट टेलीग्राम पे ही मिलेगा आपको। ये समस्या दूर हो गई, अब हम आगे बढ़ें। देखिए आज का हमारा डिस्कशन इंजीनियरिंग सर्विसेज को लेकर और लास्ट में जो आपकी क्वेरीज वगैरह होंगी उनके बारे में बात कर लेंगे। सबसे पहला सवाल आता है, सर इंजीनियरिंग सर्विसेज को लेकर तैयारी कब शुरू करनी चाहिए? कोई टेक्निकल स्टूडेंट बीटेक वाला जो बच्चा है वो कब तय करे? इंजीनियरिंग सर्विसेज इलेवन ट्वेल्थ का बच्चा पहले से प्लान करके तैयारी नहीं कर सकता। जैसे सिविल सर्विसेज है, सिविल सर्विसेज लोगों को पता रहता है, इलेवन ट्वेल्थ वाला बच्चा भी जानता है कि आईएएस की नौकरी होती है एक, तो इलेवन ट्वेल्थ से भी बच्चे, जैसे मैंने कुछ टाइम पहले एक स्कूल के बच्चों की काउंसलिंग की, इलेवन ट्वेल्थ के बच्चा भी जानता है कि मुझे तैयारी करनी है। आईआईटी जेई की तैयारी बच्चे को नाइन्थ से पता है, आज की डेट में काफ़ी अवेयर है, टेक्नोलॉजी है, सोशल मीडिया है, अंदाज़ा है। पर गेट या इंजीनियरिंग सर्विसेज की तैयारी इलेवन ट्वेल्थ से प्लान नहीं होती, ये तो ग्रेजुएशन में जब आप इंजीनियरिंग कर रहे होते हैं तब आपको पता चलता है, ठीक है। तो एक पेपर गेट और एक इंजीनियरिंग सर्विसेज, इसमें भी जब आप फर्स्ट ईयर में जाते हो तो फर्स्ट ईयर में क्योंकि आप इंजीनियरिंग में भी इंटर किए हो, इंजीनियरिंग को समझना पड़ेगा, उसमें सेमेस्टर एग्जाम है, और बीटेक के चार साल में अगर सबसे ज़्यादा पढ़ाई आप करते भी हो तो पहले साल करते हो, क्योंकि बच्चा नया नया इंजीनियरिंग कॉलेज में गया होता है, डर रहता है फेल ना हो जाऊं, घर वालों को लग रहा है इंजीनियरिंग करने भेजा है, तो तुम खुद भी सोचना चार साल की इंजीनियरिंग में तुमने सबसे ज़्यादा मेहनत जो की होगी इंजीनियरिंग पढ़ने में वो पहले साल वाले सब्जेक्ट पे की होगी। अगले साल से फिर लोग थोड़ा कैजुअल होना शुरू हो जाते हैं, और चौथे साल आते आते तो जानते ही हो तुम क्या स्थिति होती है। चौथे साल में तो ये हाल होता है ना कि वाइवा रूम में जा रहे हैं और वाइवा रूम के बाहर दोस्त खड़ा है, वो बता रहा है इस सब्जेक्ट का वाइवा है, वही पूछ रहे हैं कि वाइवा किसका है। रूम में गए आराम से, और सामने वाले ने पूछा, कुछ बताओ अगर पढ़े बड़े हो। आँख बंद करके बहुत स्पीड में जवाब दिए और उस दिन याद को अंग्रेजी बोले थे, अंग्रेजी बोले और जितने शब्द जानते थे सब बोल दिए। आँख खुली तो सामने वाले भी हंस रहा था, तुम भी हंस रहे थे। सामने वाला इसलिए हंस रहा था कि पता नहीं क्या बताया जा रहा है, अगलम बगलम कुछ भी बोल रहा है, इसे खुद ही नहीं पता ये बोल क्या रहा है, वो इसलिए हंस रहा था। और तुम इसलिए हंसे कि पहली बार अंग्रेजी बोला हूँ और इतने शब्द बोल दिया हूँ, लग रहा है दो चार सही निशाने लग गए। और भाई तुम्हें भी नहीं पता, तुम्हें रिपीट करने को अगर वो बोल देता कि जरा दोबारा रिपीट करो तुमने अभी क्या बोला, तुम उसको आंसर ही नहीं कर पाते दोबारा रिपीट। तो इंजीनियरिंग चौथे साल में तो ऐसे हुई थी, ध्यान करो। फर्स्ट ईयर जो बीटेक का है उसमें तो देखो बच्चे को बहुत प्रेशर डालना या ये तैयारी वो तैयारी, फर्स्ट ईयर में बस उसको गेट एग्जाम सुना रहता है, वो सीनियर तैयारी कर रहे हैं। पर फर्स्ट ईयर में उसको कॉलेज के साथ ही फ्रिक्वेंसी मैच करने में समय लगता है और पहले साल ये होना भी चाहिए कि पूरा एडजस्ट करे पहले वहाँ के माहौल में। तैयारी का सही समय सेकेंड ईयर बीटेक। अब आप कहोगे क्या सर यही तो लाइफ के गोल्डन डेज हैं, इसमें भी पढ़ाई करी जाए। इसमें अगर थोड़ा बहुत पढ़ लिया जाए तो आगे आपको बहुत दिक्कत नहीं होगी, आगे बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं होगा। पढ़ाई का मतलब मैं यहाँ पर 18 घंटे नहीं बोल रहा हूँ। बीटेक सेकेंड ईयर बिल्कुल सही समय, जो कॉलेज अपीयरिंग बच्चा देख रहा होगा सेशन, वो ध्यान रखे सही समय बीटेक सेकेंड ईयर है। बीटेक सेकेंड ईयर में जो सेमेस्टर के सब्जेक्ट आपके पढ़ रहे हैं, आप कम से कम second year, third year, fourth year के सब्जेक्ट देख लो, गेट ईएससी का सिलेबस देख लो और मार्क कर लो कि कौन सा सब्जेक्ट जो गेट ईएससी में आता है वो हमारे किस सेमेस्टर में कॉमन है। उस सेमेस्टर के सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ लेना, उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि तुमको एक गेट में और ईएससी में आगे काम आने वाला है। सारे सब्जेक्ट नहीं, एक सेमेस्टर में मुश्किल से दो तीन सब्जेक्ट ऐसे होंगे। एक सेमेस्टर में छः महीने में आपको एक दो सब्जेक्ट बहुत अच्छी क्वालिटी पे पढ़ने हैं, या रेफरेंस बुक आपने पढ़ ली या सवाल लगा लिए, क्योंकि उस समय टाइम आपको ज़्यादा मिल रहा है। जब एक साल की तैयारी इंजीनियरिंग सर्विसेज के लिए करते हैं तो सिलेबस पहाड़ की तरह लगता है देखने में, ठीक है। तो जो लोग आपको, जैसे मान लो किसी टीचर ने कुछ पढ़ाया और आपसे कहा कि ये रेफरेंस बुक पढ़ लेना, एक साल की तैयारी जब होती है उसमें रेफरेंस बुक नहीं पढ़ी जाती। रेफरेंस बुक वो बच्चा पढ़ सकता है जो कॉलेज में जब वो है उस समय अपने सेमेस्टर के साथ साथ वो किताब पढ़ सकता है, क्योंकि वहां उसको टाइम है। मतलब फाउंडेशन मजबूत करना, फंडामेंटल अच्छे करना। तो जो बीटेक सेकेंड ईयर का बच्चा है, ये तैयारी का सही समय है। वो गेट ईएस का सिलेबस लेकर बैठे, अपना सेमे-, अपने सेमेस्टर का सिलेबस लेकर बैठे, किस सेमेस्टर में कौन सा सब्जेक्ट है जो गेट ईएस से कॉमन है, उस सेमेस्टर में उस सब्जेक्ट को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना, और हो सके तो किसी बेस्ट रेफरेंस किताब को पढ़ना, क्योंकि लोकल ऑथर पढ़ के चले जाते हैं, प्रीवियस ईयर वो पतली पतली किताबें पढ़ के देते हैं, वो इंजीनियरिंग की डिग्री आप खराब कर लेते हो, नॉलेज गेन नहीं हो पाता, फिर दोबारा कोचिंग करते हो उसी चीज़ के लिए, ठीक है। तो पर्टिकुलर वो सब्जेक्ट, मैं बाकी सब्जेक्ट नहीं बोल रहा हूँ, पर्टिकुलर वो सब्जेक्ट जो गेट ईएससी में आगे आने वाला है, वो तुम सेकंड ईयर में शुरू कर दो पढ़ना, जिस जिस सेमेस्टर में जो सब्जेक्ट आ रहा है। तो हर सेमेस्टर वाइज तुम्हारे एक एक दो दो सब्जेक्ट अच्छे तैयार होते चलेंगे, फाइनल ईयर तक आते आते टेक्निकल ठीक ठाक लेवल पर होगा। कोचिंग में जब, जब जाओगे तो जीरो लेवल पर नहीं रहोगे।
थर्ड ईयर में आप गेट दे सकते हो तो थर्ड ईयर में ही चेक हो जाएगा कि आप इवेल्युएट कर सकते हो अपनी तैयारी को। थर्ड ईयर में ही इवेल्युएट हो जाएगा कि किस डायरेक्शन में आप चल रहे हो। नंबर मान लो बहुत आए, थर्ड ईयर में गेट में अच्छा नहीं भी आ पाया, पर आपको एग्जाम समझ आ जाएगा किस नेचर का है। थर्ड ईयर तक आते आते आपके ज़्यादातर सब्जेक्ट कवर हो जाते हैं। थर्ड ईयर बीटेक जब आप कंप्लीट करते हो, आपके काफ़ी सब्जेक्ट गेट ईएससी के टेक्निकल का पार्ट काफ़ी हद तक कवर हो जाता है। और फाइनल ईयर में जब आप आते हो तो सबसे पहले सब्जेक्ट जो कंप्लीट कर लो आप, सबसे पहली प्रायोरिटी गेट, क्योंकि गेट आपको पहले देना है, थर्ड ईयर में ही आप एलिजिबल हो। टेक्निकल बच्चा जो है वो पहली तैयारी दिमाग में गेट को रखकर चले, क्योंकि मानेगा वो है नहीं, गेट उसको देना है, ईएससी भी देना है, क्या पता कल को एमटेक करने का मन कर जाए। और एमटेक में भी प्लेसमेंट है, ऐसा नहीं कि लोग एमटेक की बात करते नहीं, एमटेक में भी प्लेसमेंट है। चार साल पाँच साल जो बच्चा गैप कर देता है, मैं हमेशा बोलता हूँ कि क्यों नहीं तुम दो साल की तैयारी के बाद एमटेक कर लिए थे, कम से कम ऑप्शन तो खुलते। कल को तुम्हें टीचिंग में जाना हो, पीएचडी करना हो, बाहर से कुछ करना हो, या एमटेक में ही प्लेसमेंट के चांस बनते हैं, तो क्यों तुमने गैप क्यों किया? अपनी एजुकेशन को बढ़ा लेते, डिग्री कम से कम एनहेंस कर लेते, थोड़ा उसको इंक्रीज कर लेते। तो सबसे पहली तैयारी गेट की होनी चाहिए। थर्ड ईयर तक आपका फोकस गेट पर, और गेट के सब्जेक्ट तैयार जब हो गए, सिलेबस खत्म हो गया, फाइनल ईयर जब आते हो तो उसके बाद जो गेट के अलावा ईएससी का सिलेबस डिफरेंट है दोनों में, जो उतना पोर्शन तैयार करने की बात, उसमें भी अभी मैं नॉन टेक की बात नहीं कर रहा हूँ। गेट का टेक्निकल आप थर्ड ईयर तक आप रेडी किए, और गेट के बाद जब आप फाइनल ईयर तक आए तो फाइनल ईयर में फिर गेट और ईएससी में जो अंतर है, जो सब्जेक्ट ईएससी में है और गेट में नहीं है, फिर उनको पढ़ने की बात आई। मतलब फाइनल ईयर तक आते आते कम से कम एक बार आपने चीज़ें पढ़ रखी होंगी, और स्पेशल नहीं, वो ऑलरेडी आपके सेमेस्टर का भी पार्ट है, तो वो सब्जेक्ट आपको सेमेस्टर में भी हेल्प करेगा, गेट में भी हेल्प करेगा, ईएससी देने जाओगे वहां भी हेल्प करेगा। तो अच्छा है कि फाउंडेशन जब पहली बार वो सब्जेक्ट पढ़ने का टाइम आया तभी हम उसको ज़्यादा ध्यान देकर चलें, इग्नोर करने की बजाय। और सर फिर हम बीटेक में एंजॉय कब करेंगे? इंजीनियरिंग करने का एंजॉयमेंट भी ज़रूरी है। <clears throat> देखो जितना सिलेबस है, अगर ग्रेजुअली एक साल में दो दो तीन तीन सब्जेक्ट निपटते चले तो आप कंफर्टेबल रहोगे, बजाय कि एक साल में बाईस सब्जेक्ट पढ़ने पड़ जाए तुम्हें बीटेक के बाद तैयारी जब करते हो। मैक्सिमम बच्चा जो कोचिंग आता है, सेवेंटी एट्टी परसेंट तक बच्चा जो कोचिंग आता है वो फाइनल ईयर के बाद कोचिंग के ही भरोसे आता है कि मैंने चार साल तो कुछ पढ़ा नहीं, अब मैं सारे टेक्निकल नॉन टेक एक ही साल में पढ़ लूंगा। भाई कोई व्यक्ति एक एक रोटी खाया होता तो हो सकता है तीन दिन में बारह रोटी खा लेता, इकट्ठे बारह रोटी खाना चाहेगा तो हालत खराब हो जाएगी, स्थिति ये है। तो ग्रेजुअली अगर कुछ कुछ करते चलोगे तो कॉलेज में भी परफॉर्मेंस अच्छी होगी, सेमेस्टर अच्छा होगा, उसके अलावा कैंपस प्लेसमेंट वगैरह जब होते हैं तो भी आपकी नॉलेज अच्छी हो जाती है। गेट आप थर्ड ईयर में ही एलिजिबल हो, फाइनल ईयर तक आते आते चीज़ें कम से कम एक बार तो पढ़ी होती है, पेपर उस समय निकले या ना निकले, पर आप एक बार चीज़ों से गो थ्रू हो चुके हो। ये बिल्कुल सही समय है तैयारी शुरू करने का। अब अगली बात आती है कि सर हम तो अब बीटेक कर चुके, फाइनल ईयर निकल चुका या अभी जस्ट कंप्लीट होने वाला है, तो सबके लिए मैं बता रहा हूँ कौन कौन कैसे तैयारी कर सकता है। ये हुई पहली बात।
तो सबसे पहले गेट के सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिए। फाइनल ईयर में जब आए तो जो गेट के अलावा जो बचे हैं ईएस में जो आते हैं, फिर वो टेक्निकल सब्जेक्ट। अब आती है नॉन टेक की बात। देखो, मैं एक चीज़ पहले आपको क्लियर कर दूं, बिल्कुल माइंड क्रिस्टल क्लियर रखना। जो आप हमेशा ये कोचिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड हो गए हो, ये बहुत खतरनाक चीज़ है। कुछ लोगों को हो सकता है सुनने में ख़राब भी लगे। ये जो ट्रेंड बन गया है ना कि बच्चा पैदा हुआ पहली क्लास से कोचिंग जाए, पांचवी क्लास से कोचिंग जाए। कोचिंग के फ़ायदे भी हैं और कोचिंग के नुकसान भी हैं। कोचिंग, कोचिंग का काम है केवल आपको 10% हेल्प करना, आपको एक दिशा देना, आपको एक गाइड करना। कोचिंग 22 सब्जेक्ट एक साल में करा भी दे, पर उतने कम टाइम में आप कर लोगे उस पर कमांड, ये मुश्किल है। कोचिंग तो अपना काम कर देगी, बाईस सब्जेक्ट पढ़ाने, किसी दिन 12 घंटे क्लास लगा दो, किसी दिन 8 घंटे लगा दो, वो तो कोरम पूरा हो जाएगा, फॉर्मेलिटी पूरी हो जाएगी, तुम कैसे करोगे? कोचिंग पर बहुत ज़्यादा ओवर डिपेंडेंट हो जाना ये अपने करियर को बर्बाद करने की तरह है। कोचिंग तुम्हें क्या करेगी, तुम पढ़ाई कर रहे हो, कोचिंग तुमको गाइड करेगी, तुमको एक दिशा देगी कि देखो इस दिशा में आगे बढ़ना है, तुम्हें हेल्प करने का काम। कोचिंग को सपोर्ट के लिए लेकर चलो, कोचिंग को मेन अपना उसको बॉडी मत बना लो पूरे काम की कि कोचिंग ही सब कुछ करेगा। और कोचिंग वालों ने स्पून फीडिंग कहीं कहीं कर करके, किसी किसी कोचिंग ने वीडियो बना बना के स्पून फीडिंग करके, ये मटेरियल वो मटेरियल, ये बैच वो बैच, आपको ऐसा लगता है कि अगर मैं इस बैच में नहीं गया तो जीवन में पाप कर दिया मैंने, कि इस बैच में एडमिशन लेना ही सिलेक्शन करा देगा, तुम्हारे दिमाग में ऐसा आने लगता है। कोचिंग में बैच में एडमिशन लेने से सिलेक्शन हो जाता है क्या? लोग बोलते हैं यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूं, यूपीएससी की तैयारी करने से यूपीएससी में सेलेक्ट हो जाते हैं क्या? तैयारी तो बहुत लोग करते हैं, तुम भी उनमें से एक हो। तो पहले अपने आप से ये तो पूछ लो कि तुम कोचिंग के भरोसे ही सब कुछ करना चाह रहे हो या खुद भी कुछ करना चाह रहे हो। क्योंकि जब कोचिंग ज्वाइन करेंगे तो क्या कहेंगे, शिकायत करेंगे, सर जाने कोचिंग जाना पड़ता है, फिर मैं क्लास में मेरा बहुत टाइम निकल जाता है, मैं सेल्फ स्टडी कर ही नहीं पाता। तो किसने तुम्हें कहा था कि एक ही साल में सारा कुछ करना है? क्यों नहीं बीटेक सेकंड ईयर से अवेयर थे? ठीक है, तो सही टाइम तो है बीटेक सेकंड ईयर वाला कि जो सब्जेक्ट उस समय है वहां पढ़ते चलें। पर बीटेक में लोग अवेयर नहीं है, उनको ये गाइडेंस नहीं है कि हमें करना क्या है, पहले से गोल तय कर पाना मुश्किल है कि मैं गेट ईएससी दूंगा, पता ही नहीं रहता। तो सबसे अच्छा समय तो ये है, इनमें जितनी जल्दी स्टार्ट कर सके उतना बेटर। सेकेंड ईयर में टेक्निकल वगैरह आपने पढ़ा, थर्ड तो क्लासेस भी ऑनलाइन अवेलेबल हैं। आप बीटेक में हो, ऑफलाइन कोचिंग नहीं जा सकते, ऑनलाइन ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है टेक्निकल वगैरह। तो यूट्यूब पे भी कई चीज़ें अवेलेबल हैं, फ्री लेक्चर भी कई लोगों के मिल जाएंगे आपको, टेक्निकल में भी होंगे लोग जरूर। एनपीटीएल के भी लेक्चर अवेलेबल हैं, स्वयं एक ऐप है सरकार की, उसमें भी लेक्चर अवेलेबल है। आप पढ़ने वाले बनो, कंटेंट तो बहुत जगह से है। तो कोचिंग केवल आपको दिशा देने का काम करेगा। 90% काम आप ही को करना है, आज भी और कल भी, क्योंकि आपने कोचिंग में एडमिशन लिया, फीस जमा की, साल खत्म, आपका बैच खत्म, ना कोचिंग आपको पहचानती ना आप कोचिंग को पहचानते, कोई किसी को नहीं जान रहा है। फिर कोचिंग कोई जॉब की गारंटी नहीं है।
ठीक है? बल्कि कोचिंग तो एक ऐसा सेफ़ बिज़नेस है। मैं अगर तुम्हें बोलूँ इस बात को, कोचिंग एक ऐसा सेफ़ बिज़नेस है जहाँ क्लाइंट ने कोई प्रोडक्ट खरीदा, पैसे दिए, उसके बाद कोई गारंटी नहीं है। सक्सेस रेट दो परसेंट भी नहीं है। 98 परसेंट लोग आएँगे, मंदिर में चढ़ावा चढ़ाएँगे, पैसा देंगे, जाएँगे और अपने आप से आ रहे हैं, कोई पकड़ के तो ला नहीं रहा। और सक्सेस की गारंटी कुछ नहीं है, कोई गारंटी नहीं। दो परसेंट भी सिलेक्शन रेट पेपर में नहीं है, आओ जाओ, लास्ट में बड़े बड़े होर्डिंग लगाओ, ये सब सेलेक्ट लग रहा है यहीं से हुए हैं। एक टॉपर पाँच इंस्टीट्यूट से पैसा लेके फ़ोटो डालेगा कि मैं यहाँ भी पढ़ा था, मैं यहाँ भी पढ़ा था, और कोचिंग वाले भी इतने टैलेंटेड, अगर गलती से कोचिंग के गेट के आगे से भी गुजरा हो और सेलेक्ट हो गया हो, पकड़ के ले आएँगे कान पकड़ के, चल फ़ोटो डाल यहाँ, ये पैसे पकड़ एक जेब में, जल्दी फ़ोटो डाल और बताइयो उसमें कि मैंने इनके अलावा कुछ नहीं पढ़ा था। फिर अगली कोचिंग में जाएगा, वो पकड़ लेगा गेट के अंदर। अब तुम ये बताओ कि केवल मेरा पढ़े थे, टेस्ट सीरीज मेरा पढ़े थे, मेरे वाले फॉर्म को ऐसे हाथ रख के तुम चले गए थे तो भी मेरे स्टूडेंट माने जाओगे। इस इस तरह से टॉपर की रैंकिंग बनती है। तो बड़े बड़े होर्डिंग के चक्कर में मत पढ़ा करो। और तुम्हें सबको सब पता है कि किस तरह से टॉपर आते हैं जाते हैं। उस उस ग्लैमरस लाइफ को देखकर तुम्हें अट्रैक्ट नहीं होना है। चकाचौंध जो दिखती है कि इतने बड़े होर्डिंग है, ये कोचिंग ही गंगा हो गई है, मैं बस यहाँ इंटर करूँ और यहाँ इंटर होते ही मैं बिल्कुल पाक साफ होकर निकलूँगा और सेलेक्ट हो जाऊँगा। जो कर चुके होंगे कोचिंग, समझ आ रहा होगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। दो साल तीन साल जो तैयारी कर चुके होंगे। कोचिंग अच्छी किन के लिए है? उनके लिए तो खतरनाक है जो केवल कोचिंग पर डिपेंडेंट है। मैंने पहले ही बोला, जो केवल सोच रहे हैं कोचिंग ही सब कुछ कर देगा, उनके लिए कोचिंग नहीं है। केवल कोचिंग दस परसेंट बच्चा जो कंपटीशन में सीरियस है, जिसका गोल क्लियर है मुझे ये करना है, और जो अपने आप से कह रहा है कि मैं पढ़ूँगा, मैं मेहनत करूँगा, बस कोचिंग की मुझे सपोर्ट चाहिए, दिशा चाहिए, वही सेलेक्ट होता है। बाकी आएगा जाएगा, पैसे देगा कोचिंग को, कोचिंग के सक्सेस की कोई गारंटी नहीं, सिलेक्शन का कोई लिखित में कुछ नहीं मिलता कहीं। आओ जाओ, बड़े बड़े होर्डिंग वो तो खरीद ही लेंगे, टॉपर वॉपर तो आ ही जाएगा। टॉपर कुछ ऑनेस्ट होते हैं, कुछ टॉपर ऑनेस्ट होते हैं, वो तुमको एक आध जगह दिखेंगे, बाकी नजर ही नहीं आएँगे। पर ज़्यादातर जो लोग हैं, ज़्यादातर चेहरे आपको चार पाँच जगह नजर आएँगे। ठीक, तो सबसे पहले यूट्यूब पर टॉपर को सुनना, इस तरह की फ़ोटो देखकर अट्रैक्ट होना, अखबार में ऐड देकर अट्रैक्ट होना। जब एडवर्टाइजमेंट का नाम ही एडवर्टाइजमेंट है, एक बिजनेस मॉडल है, तो तुम समझो कि उसमें वो सब लिखा होगा जिससे तुमको अट्रैक्ट किया जा सके। ऐड जब कोई पब्लिश करता है तो ऐड का मतलब ही ऐड भाई प्रमोशन, तो उसमें हर वो चीज लिखी होगी जिससे तुम अट्रैक्ट किया जा सके, कैची लाइन। ये मार्केटिंग का पूरा खेल है, पूरी दुनिया है मार्केटिंग, लाखों करोड़ों रुपए खाली इसी काम में खर्च होते हैं मार्केटिंग के लिए। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें कौन सी सिलेक्शन लेना है, तुम्हें कौन सी कोचिंग करनी है, तुम्हें केवल टेस्ट सीरीज चाहिए या तुम्हें किताब कौन सी चाहिए, ये सिलेक्शन तुम्हारा होना चाहिए। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ। अभी जब मैं ईएस का पेपर बताऊंगा उसमें देखना गलती क्या।
सबसे पहले मैं तुम्हें एक चीज़ बता दूं, जो भी टेक्निकल बैकग्राउंड का बच्चा है, बीटेक और ये बीटेक वाला या ये एमटेक वाला जो तैयारी करना चाहे, सबसे पहली चीज़ अगर तुम्हें गेट ईएससी तुम्हारे दिमाग में है, ये लिख कर रख लो, ये दो सब्जेक्ट अगर तुम्हारे तैयार नहीं है बहुत मुश्किल हो जाएगा सिलेक्शन। जो मैं हमेशा बोलता हूँ, मैथमेटिक्स, एप्टीट्यूड, ये दो सब्जेक्ट अगर तैयार नहीं है तो बहुत मुश्किल होगा गेट में भी रैंक ला पाना और इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी रैंक ला पाना। जिसने भी तैयारी की है उसको मालूम होगी ये चीज़, अगर मैथ्स एप्टी तैयार नहीं है रैंक ला पाना, इवन सिलेक्शन ले पाना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। अभी इस बार का पेपर हुआ, 100 में से 32 क्वेश्चन, 31 क्वेश्चन, thirty, thirty one question, 16 mathematics और 15 एप्टी, 100 में से 31 क्वेश्चन खाली मैथ्स एप्टी हैं। पिछली बार 23 के आसपास थे दोनों मिलाकर, 46 मार्क्स का आया था पिछली बार। इंजीनियरिंग सर्विसेज में और गेट में अच्छा खासा वेटेज इन दो सब्जेक्ट का है। अब तुम मुझे बताओ, बच्चे क्या कहते हैं, सर मैथ्स लेंदी आ गया, मैथ्स टफ आ गया, बना नहीं। तुम मुझे एक बात बताओ, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हो तुम, इलेवन ट्वेल्थ तुमने मैथमेटिक्स पढ़ा, इलेवन ट्वेल्थ मान लेता हूँ स्कूल का टाइम था भाई, नहीं आप तेज थे, आपने उस समय जेई कोचिंग नहीं की होगी, बाद में जेई का पेपर दिए होगे, चाहे ट्वेल्थ के बाद तैयारी किए होगे, जेई के लेवल पे तो मैथ्स पढ़े हो, कोचिंग किए हो, कोई किसी इंस्टीट्यूट से, कोई किसी इंस्टीट्यूट से, इलेवन ट्वेल्थ मैथ्स पढ़े हो, फिर बीटेक में जब तुम गए शुरुआती 3 सेमेस्टर मैथ्स पढ़े हो, फिर तुम कहीं कोचिंग किए हो, फिर मैथमेटिक्स पढ़े हो। और क्या तुम्हें वाकई लगता है कि तुम्हें मैथ्स और एप्टी पढ़ने के लिए कोचिंग की जरूरत है? तुम इंजीनियरिंग बैकग्राउंड वाले हो, तुम अपने आप से कभी सोच के बताना मुझे ये, कभी बैठकर ठंडे दिमाग से बैठना और सोचना, क्या जितनी चीज़ें तुम कोचिंग में पढ़ते हो वो सारी की सारी तुम्हें जरूरत है क्या? तुम इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के बच्चे हो और मैथमेटिक्स पढ़े बिना तुमने इंजीनियरिंग कर लिया, मैथ्स पढ़े बिना तुम टेक्निकल सब्जेक्ट वगैरह कर सकते थे इंजीनियरिंग में, तो तुमने ऐसी गड़बड़ कहां पर की है कि मैथ्स एप्टी तुम्हारा तैयार नहीं, कैंपस प्लेसमेंट तुमको देना है तो भी तुम्हें एप्टी पढ़ना पड़ेगा, कैट के लेवल का एप्टी तो नहीं आ रहा, गेट में भी एप्टी कॉमन है, ईएस में भी है, कैंपस प्लेसमेंट के लिए भी पढ़े हो, और मैथमेटिक्स और एप्टी तुम इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हो गए, तुम्हारे ये दो सब्जेक्ट तैयार नहीं है, क्या इसके लिए वाकई कोचिंग जिम्मेदार है कि कोचिंग ने पढ़ाया, कोचिंग के क्वेश्चन नहीं आए, क्वेश्चन लेंदी थे, सर कोचिंग वाले टीचर ने नहीं कराया था? ये वाकई में कोचिंग की जरूरत है क्या? बीटेक किए हुए बच्चे को, इंजीनियरिंग किए हुए को दोबारा मैथ्स एप्टी कोचिंग में पढ़ाने की जरूरत है? मैं क्यों तुम्हें बोलता हूं अपनी क्षमता को बढ़ाओ। टेक्निकल मैं मानता हूं कि टेक्निकल तुम बेसिक पे नहीं पढ़े हो, आई I T JEE की तैयारी में नहीं पढ़े हो, टेक्निकल तुमने पहली बार इंजीनियरिंग में पढ़ा है और क्या पता ध्यान नहीं दिया, उसके लिए कोचिंग समझ में आता है। मैथ्स एप्टी जो पूरी जिंदगी पढ़े हो, एक इंजीनियर से पूछूं मैं कि तुम पूरी लाइफ में सबसे ज्यादा क्या पढ़े हो, तुम्हारा पहला जवाब होगा मैथमेटिक्स। तो कोचिंग पे इतने डिपेंडेंट जो हो गए हो ना, कोचिंग ने तुमको पैरालाइज कर दिया है, कोचिंग ने सोचने समझने की क्षमता खत्म कर दी है कि सब कुछ कोचिंग करेगी। नोटिफिकेशन तक तुम पूरा नहीं पढ़ते, नोटिफिकेशन आता है तो वो भी क्लास में टीचर बता ही देगा, शॉर्टकट देख लूंगा कहीं। ये अप्रोच बहुत गलत है।
अपनी ज़िम्मेदारी लेना सीखो, ज़िम्मेदारी से भाग कर सिलेक्शन नहीं होगा, अपनी ज़िम्मेदारी लेना सीखो। तुम्हारी ज़िम्मेदारी एक नोटिफिकेशन पूरा पढ़ो। कोचिंग वाले ने अधूरा बताया और गलत बता दे, कहीं कोई पॉइंट नहीं डिस्कस किया, वही गलती कर बैठे फिर। फ़ोटो कैसी लगानी है, कोचिंग वाले ने नहीं बताया, तुम चश्मा और पोलराइड फ़ोटो लगा दिए, फॉर्म रिजेक्ट हो गया, फिर जिम्मेदार कौन है? तुम खुद जिम्मेदार हो, कोई ज़िम्मेदारी थोड़ी लगा कोई और। नोटिफिकेशन तुम नहीं पढ़ते, मैथ्स एप्टी तुम अपने से प्रैक्टिस नहीं करते, बीटेक में मैथ्स था, आईआईटी जेई में मैथ्स था, उसके बाद तुम मैथ्स एप्टी में अच्छे नहीं अच्छे नहीं हो। तो मैथ्स अगर अच्छा है तो टेक्निकल में और दिक्कत होती होगी। देखो ये एक्सेप्टेबल नहीं है। तुम ये कहो कि सर मैथ्स बहुत टफ आ गया, इंजीनियर के लिए मैथ्स अगर टफ आ गया तो फिर तो बड़ी मुश्किल बात है, खुद को इवेल्युएट करने की बात है। मैथ्स और एप्टी ये दो सब्जेक्ट अगर तुम गड़बड़ कर दोगे तो ईएस गेट से ज़्यादा उम्मीद मत रखना फिर। और ये सवाल अपने आप से पूछना, इसके लिए कोचिंग जिम्मेदार नहीं है। कोचिंग ज्वाइन करने से पहले भी तुम मैथ्स पढ़ते रहे हो और तब भी तुम्हारा मैथ्स तैयार नहीं है। एक आध को लग रहा होगा तुम में से, अरे सर मैथ्स कितना टफ है, आपको क्या पता। हो सकता है एक हाथ के दिमाग में आ रहा हो सर मैथ्स इतना टफ है, आपको क्या पता। शायद तुम्हें नहीं पता होगा, जीएस से पहले मैंने मैथ्स ज़्यादा पढ़ाया है। मैंने जितनी टीचिंग की है उसका तीस परसेंट अकेले मैथमेटिक्स ही पढ़ाया है मैंने। इवन इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूं मैं। मैथ्स एक लेवल से ज़्यादा गेट ईएस में है ही नहीं, टॉपिक ही नहीं मिलेंगे तुम्हें एक लेवल के बाद, लिमिटेड है। अगर तुम एमटेक में मैथ्स पढ़ोगे वहां मैथ्स पूरी चेंज हो जाती है, या कभी तुम बीएससी मैथ्स ऑनर्स वालों का सब्जेक्ट देखोगे वहां मैथमेटिक्स भी थ्योरेटिकल हो जाती है। पर तुम्हारी जो मैथमेटिक्स है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। टेलर सीरीज है, मैक्लॉरिन सीरीज है, डिफरेंशियल इक्वेशन है, आइजन वैल्यू आइजन फंक्शन है, कॉची रीमन इक्वेशन है, ये सब तुम्हारे फिक्स एरियाज होते हैं। ये गॉस सीडल इक्वेशन है, फिर तुम्हारी तीन थ्योरम आती है, ग्रीन्स थ्योरम है, गॉस थ्योरम है, डाइवर्जेंस थ्योरम है, कर्ल कैसे निकाला जाता है, ये सही सब टॉपिक है तुम्हारे मैथमेटिक्स के। इनमें एक लेवल के बाद कुछ बचता नहीं और सिंपल है, टफ नहीं है, क्योंकि मैंने पढ़ा पढ़ाया दोनों है तो मुझे मालूम है सिंपल है। एप्टीट्यूड वाला जो पार्ट है ये भी देखो, time and work, ratio proportion, percentage का टॉपिक इंजीनियर नहीं करेगा तो कौन करेगा इसको? बीए और बीएससी वाले से उम्मीद की जाए क्या इन दोनों टॉपिक को सॉल्व करने के लिए? इंजीनियर ही तो करेगा, और इसके लिए कोचिंग कराए नहीं कराए ये एक्सक्यूज नहीं चलेगा। इंजीनियरिंग वाला बच्चे को ये तो आना ही चाहिए। ये हो गई पहली बात खत्म। डिप्लोमा वाले बच्चे को दिक्कत हो सकती है कि इलेवन ट्वेल्थ मैथ्स ना पढ़ाओ, फंडामेंटल क्लियर नहीं हो, तो जेई वही के पेपर में अगर कभी आ जाए, किसी और पेपर में आ जाए तो उनको दिक्कत हो जाती है। डिप्लोमा का बच्चा किसी पेपर में अगर मैथ्स आती है तो वो परेशान होता है, एप्टी उसको नहीं बनता, क्योंकि बेसिक मैथमेटिक्स वाला एप्टीट्यूड नहीं डेवलप हुआ।
ठीक है, अब हम कैसे प्लान करेंगे? देखो, सबसे पहले बिगिनिंग कैसे करनी है, एक लिस्ट बनाओ गेट का सिलेबस और एक लिस्ट बनाओ इंजीनियरिंग सर्विसेज का सिलेबस। जो भी नया बच्चा है, बिगनर है, नोटिफिकेशन लेटेस्ट वाला निकाल ले, पिछला जो आया था उस नोटिफिकेशन को डिटेल में पढ़ना है, गेट का अलग, ईएससी का अलग, नोटिफिकेशन पढ़ना है डिटेल में, एक दिन दो दिन लगाना है। जो तैयारी शुरू करने का सोच रहा है उसकी बात कर रहा हूं मैं, गेट और ईएससी। तो प्रीवियस नोटिफिकेशन देख लिया, एक दिन दो दिन लगा के सिलेबस वगैरह किस क्या सब्जेक्ट हैं, क्या क्या पूछेगा, उसमें टॉपिक वॉपिक सब लिखे हुए डिटेल में सिलेबस मिल जाएगा। अब इसमें करना 2023 से लेकर 23 का पेपर हो चुका है, 2023 से 15 तक के पेपर डिक्रीजिंग ऑर्डर में एनालिसिस करना है। बीटेक कर चुके हो, जो क्वेश्चन आए हैं प्रीवियस ईयर में देख के तुम्हें पता चल जाएगा ये एफएम का है, ये टोम का है, ये जियो टेक्निकल का है, एनवायरमेंट इंजीनियरिंग का है, जिसका जो क्वेश्चन है पढ़ के तुम्हें समझ में इतना तो आएगा ही, इंजीनियरिंग किए हो। तो 23 से 15 तक के पेपर डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करो क्वेश्चन। गेट में मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि सेम सब्जेक्ट रिपीट करेगा, नहीं, मैं ये बोलना चाह रहा हूँ पहले कुछ एनालिसिस निकालो कि गेट में सबसे ज़्यादा वेटेज तुम्हें सात आठ साल के पेपर देखने में क्या लग रहा है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में देखना कि सात आठ साल के पेपर देखने में तुम्हें क्या लग रहा है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कहाँ से आए हैं, सबसे ज़्यादा जिससे आए हैं एक नंबर सब्जेक्ट ऊपर लिखो, फिर दूसरे नंबर पे तुम्हें कौन सा लग रहा है ज़्यादा पूछा गया है यहाँ लिखो, फिर तीसरे पे तुम्हें कौन लग रहा है, चौथे पे कौन लग रहा है, पांचवें पे कौन लग रहा है, ऐसे पूरे सब्जेक्ट अरेंज कर दो। फिर इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी यही काम करना है, टेक्निकल की बात कर रहा हूं मैं। फिर ईएससी के इतने पेपर देखना, उसमें टेक्निकल को अरेंज कर लेना, ये ऑर्डर में बना लो, जितने सब्जेक्ट हैं पूरी लिस्ट बना लो। और इसके बाद जिनको दोनों एग्जाम देने हैं, जो कह रहे हैं कि सर मैं गेट ईएससी दोनों दूंगा, तेईस से पंद्रह तक के पेपर एनालाइज करने, जिनको लग रहा है कि सर मैं दोनों पेपर दूंगा, वो क्या करें, एक तीसरी लिस्ट बनाएं जिसमें दोनों में कॉमन सब्जेक्ट, ऐसे सब्जेक्ट जो तुम्हारे सेफ सब्जेक्ट होते हैं कि उसके बिना तो पेपर सेट होता नहीं और फिक्स रहता है कि उतना तो पूछता ही पूछता है, ऐसा नहीं होता कि उनके क्वेश्चन कभी जीरो आए। दोनों को जब एनालिसिस करके निकालोगे तो कुछ सब्जेक्ट तुम्हें ऐसे मिलेंगे, सर ये छुपा रुस्तम टाइप का सब्जेक्ट है कि ये अपना काम बीच में करता रहता है, चार छः क्वेश्चन दस क्वेश्चन यहाँ भी आते रहेंगे, यहाँ भी आते रहेंगे, और इतने आठ साल में लगातार ये एवरेज रही है। कुछ सब्जेक्ट तुमको ऐसे दिखेंगे उसमें जरूर कि सर ये कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं दो तीन जो हर साल पूछता है। मतलब दोनों लिस्ट की एनालिसिस करना, कोई सब्जेक्ट हो सकता है यहाँ ज़्यादा पूछा है, यहाँ तीसरे नंबर पे पूछा है, यहाँ सेकंड पे है, यहाँ छठे पर है, तो ऐसे सब्जेक्ट ढूंढ के निकालना जिनका वेटेज दोनों में अच्छा खासा रहा है सात आठ साल में, और एक फाइनल लिस्ट बनाना।
ऐसे सब्जेक्ट जिनका वेटेज दोनों में अच्छा खासा रहा है, उसका एक फाइनल लिस्ट बना लेना ऐसे, क्योंकि जिनको अब जिसको जो पेपर देना है, जिसको खाली गेट देना है, इस लिस्ट को उठाकर दीवार पर लगा लो, जहाँ पढ़ते हो टेबल पर वहाँ चिपका लो। ओनली ईएस देना है तो ये लिस्ट लेकर चलो, दोनों पेपर देने हैं तो फिर ये लिस्ट तुम्हारे काम आएगी। ये छः महीने बाद नहीं पता चलेगा, ये स्टार्टिंग में करने की ज़रूरत है कि जब तुम सब्जेक्ट पढ़ रहे होगे तो तुम्हें पता चलेगा कि मैं इस एग्जाम की तैयारी कर रहा हूँ और मेरा सब्जेक्ट आठ नौ साल में कितना इंपॉर्टेंट रहा है। जब मैं ई एस पढ़ूँ तैयारी करूँगा तो मुझे पता चलेगा क्या सब्जेक्ट किस इंपॉर्टेंस, क्या इंपॉर्टेंस रही है। ऐसा तो नहीं है कि बारह नंबर का सब्जेक्ट है और मैं मैक्सिमम टाइम उसको दे दे रहा हूँ, क्योंकि जब तक तुम्हें सब्जेक्ट की यूटिलिटी का नहीं पता होगा टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाओगे। अगर कोई एक ही साल की तैयारी कर रहा है ई एस की तो टाइम का ही खेल है कि उतने टाइम में उतना पूरा कर पा रहा है कि नहीं, फिर वहाँ पर टाइम का सारा गेम है। तो ऐसा तो नहीं कि बारह नंबर सब्जेक्ट को ज़्यादा टाइम दे दिया, शुरू के दो सब्जेक्ट छोड़ आए, ये गड़बड़ तो नहीं कर रहे कहीं। तो ये कैसे पता चलेगा? जब तक ये लिस्ट नहीं होगी तुम्हारे पास तब तक तुम ये चेक ही नहीं कर पाओगे और हमेशा टीचर से पूछते रहोगे। और होगा क्या, कोचिंग में जो टीचर पढ़ाएगा, चाहे उसके सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस ज़्यादा हो या कम हो, वो कहेगा ये सब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, हर सब्जेक्ट में दो तीन किताब लिखवाएगा, इसमें ये पढ़ लेना, इसमें ये पढ़ लेना, इसमें ये पढ़ लेना। और गलती से जहां तुम कोचिंग कर रहे हो, अगर पहला ही टीचर उस सब्जेक्ट का तुम्हारा बैच शुरू कर रहा है जो सब्जेक्ट कम इंपॉर्टेंट था, तुम्हारा पूरा टाइम चला जाएगा उसमें, वो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट दो रह जाएंगे। ये हुआ भी होगा तुम्हारे किसी बैच में जीएस का पता लगा वो सब्जेक्ट शुरू हो गया, या जीएस कह रहा हूँ सॉरी, टेक्निकल में, कि जो ग्यारहवें नंबर पे आ रहा है और तुम्हारे बैच में वही पहले शुरू हो गया। तुम उसमें किताब पढ़ लिए, बढ़िया चार पेन यूज करके नोट्स बना लिए, रोज रिवीजन कर रहे हो, उसका वेटेज सात आठ साल में कम था। अब किस्मत की बात है कि सात आठ साल के बाद एकदम से वेटेज बहुत ज़्यादा अगली बार आ जाए, पर आठ साल की एनालिसिस सैंपल साइज इतना तो हमें अंदाजा दे ही देता है कि इस सब्जेक्ट की इस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंस लगभग ऐसी रही है, एक रफली अंदाजा मिल जाता है। हो सकता है वेरिएशन थोड़ा बहुत हो, पर हम तो ट्रेंड के हिसाब से ये जरूर देखेंगे किस सब्जेक्ट को कितना समय देना है। जो आपका कोर सब्जेक्ट है जिसके बिना पेपर सेट ही नहीं होगा, उसको कम टाइम तो नहीं दे सकते ना, उसको ज़्यादा टाइम देना होगा। कम इंपॉर्टेंट वाले को कम टाइम, पढ़ना सारा है, सिलेबस नहीं छोड़ सकते आप, जिस तरह का कंपटीशन है, सीटें कम है, सीटें जितनी हैं छोड़ के कुछ नहीं जा सकते, पर किसी को टाइम ज़्यादा किसी को टाइम कम। जितना टाइम आप जियो टेक्निकल को दोगे उतना ट्रांसपोर्टेशन को तो नहीं दोगे सिविल में, उतना देते भी नहीं होगे। तो टाइम मैनेजमेंट, अगर एक ही साल की तैयारी है तो टाइम मैनेजमेंट यहीं से निकलेगा, यहीं से आप टाइम बचा पाओगे और जान पाओगे। जब तक आप ये एनालिसिस करोगे नहीं, कोई कुछ भी बोलेगा, आप कुछ भी पढ़ते रहोगे, कुछ भी रिवाइज करते रहोगे, कोई मर्जी किताब पढ़ते रहोगे।
अगली बात, देखो मेरा अपना क्या अनुभव है इसको लेकर। अगर तुमने प्रॉपर एनालिसिस करके लिस्ट बना ली, प्रॉपर एनालिसिस करके अगर तुमने लिस्ट बनाई है, तो तुम एक काम करना, मैं तुम्हें होमवर्क की तरह बोलता हूँ, एक काम करना, अगर ये लिस्ट बनी बनाई है तुमने, इसको बीच से आधा कर देना। सब्जेक्ट और भी हैं, मैंने अभी आधा लिखा है ये, इंजीनियरिंग सर्विस में जैसे बारह सब्जेक्ट है, तो इस तरह से पूरी लिस्ट बनेगी। पूरी लिस्ट को फिफ्टी परसेंट सेंटर लाइन बना लेना, एक पूरी जो लिस्ट बनाई है उसको आधे से डिवाइड कर लेना, या आधी लाइन। ऊपर का फिफ्टी परसेंट जो सिलेबस तुम्हारा है, पिछले सात आठ साल का एवरेज देखोगे शायद क्वेश्चन सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा आए होंगे, नंबर जो आया है, और बाकी के पचास परसेंट का जो वेटेज एग्जाम में तीस पैंतीस परसेंट रहा होगा। एक ये एनालिसिस चाहो तो निकाल सकते हो। अगर तुमने सब्जेक्ट को ऐसे अरेंज कर लिया है तो सात आठ साल पुराने जब पेपर देखोगे ट्रेंड कैसा रहा है, तो मैं कह रहा हूं कि तुमने पूरा एनालिसिस निकाला, ऊपर का पचास परसेंट जो एरिया है पेपर में सत्तर परसेंट वेटेज रखा होगा, सात आठ साल में तुम उठा के देखोगे, नीचे का पचास परसेंट तीस परसेंट वेटेज रहा होगा, अंदाजा लगभग इतना निकलेगा। तो फिर तुम्हें इससे पता चल जाएगा ना कि किसको टाइम ज़्यादा लगाना है, किसको टाइम कम लगाना है। फिफ्टी परसेंट ऊपर वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, इसका मतलब उसमें समय ज़्यादा लगना चाहिए। पढ़ना नीचे वाला एरिया भी है पर उसमें समय कम लगना चाहिए। क्वेश्चन प्रैक्टिस इनमें ज़्यादा करनी है, रिलेटिवली उसमें कम कर पाओगे क्योंकि टाइम तो उतना ही सबके पास है। तो एक तो स्टार्टिंग यहाँ से करना, एक दिन दो दिन लगेंगे, पहले एनालिसिस पूरी बना लेना, और ये एनालिसिस आगे तक आपको काम करेगी किस सब्जेक्ट का कितना रिलीवेंस है, कितना टाइम मुझे देना है। ठीक है, दूसरी बात आती है कि सर, और देखो तैयारी शुरू कैसे करनी है, आप अपने से पढ़ रहे हो या कोचिंग कर रहे हो, सबसे पहले उस सब्जेक्ट से शुरू करना जो तुम्हें सबसे अच्छा लगता हो। हो सकता है वो सब्जेक्ट सातवें आठवें नंबर पर हो, पर पहला सब्जेक्ट उठाना वो जो तुम्हें सबसे पसंद हो, ताकि तुम्हें इंटरेस्ट आए उसमें। पहला ही सब्जेक्ट ऐसा उठा लोगे जो तुम्हें अच्छा ही नहीं लगता, तो तुम्हारा पहले ही एनर्जी लेवल डाउन हो जाएगा, आगे पढ़ने का मन ही नहीं करेगा। तो पहला सब्जेक्ट वो होना चाहिए तुम्हें सबसे ज़्यादा पसंद हो जो। दूसरा सब्जेक्ट जो तुम्हें सेकंड नंबर पर ज़्यादा पसंद हो। जब दो तीन सब्जेक्ट शुरू के निकाल लोगे तब तुम्हारा रिदम बनेगा, मोमेंटम बनेगा कंपटीशन को लेकर, तब समझ में आएंगी चीज़ें। क्योंकि जब पहला सब्जेक्ट वो उठाओगे जो तुम्हें पसंद आएगा, उसके प्रीवियस ईयर लगाओगे, क्वेश्चन बन रहे होंगे साठ सत्तर परसेंट, तब मोटिवेशन आएगा, वो अपने आप में ही मोटिवेशन है। पहला सब्जेक्ट उठाया हमने, वो पढ़ा, एक दो चैप्टर खत्म किए, प्रीवियस ईयर देखा गेट ईएससी का, लगाकर अप्लाई कंसेप्ट हो रहा है नहीं हो रहा। और ये नहीं करना, जैसे मान लो पहला सब्जेक्ट मैंने तीन नंबर सब्जेक्ट उठाया फॉर एग्जाम्पल, थर्ड सब्जेक्ट मैंने पढ़ा, अब मैं दिन में मान लो कॉलेज के अलावा चार घंटे पढ़ रहा हूँ, तो मैं अगर चार घंटे पढ़ रहा हूँ और मैंने एक हफ़्ते पढ़ा, दो चैप्टर खत्म कर लिए तो मैं पूरा सब्जेक्ट खत्म होने का वेट थोड़ी करूँगा। मैंने चार पाँच दिन पढ़ लिया, जितना कंटेंट पढ़ा, उसको पलट के तो देखूँ प्रीवियस ईयर में। प्रीवियस ईयर पेपर होना चाहिए जैसे तुम्हारा मोबाइल फ़ोन। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे तुम अपनी जेब में मोबाइल फ़ोन रखते हो, प्रीवियस ईयर मैक्सिमम टाइम तुम्हारे पास होना चाहिए, जहाँ तुम पढ़ रहे हो रहना ही चाहिए। छुट्टी में घर जा रहे हो तब भी तुम्हारे साथ जाना चाहिए। जैसे टिकट इंपॉर्टेंट है तुम्हारे लिए, वैसे तुम्हारा प्रीवियस ईयर होना चाहिए अगर तुम तैयारी में हो, चाहे वो सिविल सर्विसेज वाला बच्चा हो, चाहे गेट वाला, चाहे इंजीनियरिंग सर्विसेज वाला। प्रीवियस ईयर ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस बात को समझ लो, ठीक है। तो जो तुमने पढ़ा है, दो दिन तीन दिन में कोई एक चैप्टर खत्म किया, दो चैप्टर खत्म किए, तो पूरा सब्जेक्ट खत्म होने का वेट मत किया करो। मान लो सोम पढ़ रहे हो, अब सोम इतना बड़ा सब्जेक्ट है, पूरा खत्म होगा तो क्या एक महीने के बाद क्वेश्चन देखोगे? अरे दो तीन दिन में जितना पढ़ लिए उसको प्रीवियस ईयर में देखो, जितना पढ़ लिए वो बन रहा है कि नहीं बन रहा। गेट ईएससी के लेवल के क्वेश्चन लगा रहे हो, थोड़ा ट्रिकी भी होगा, थोड़ा दिमाग भी लगाओगे, तो जब तुरंत तुरंत चीज पढ़ी है तो वो कंसेप्ट अच्छे से अप्लाई होगा। बड़ा सब्जेक्ट पूरा पढ़ने बैठे हो तो स्टार्टिंग वाला भूल चुके होगे जब क्वेश्चन का नंबर आएगा। क्वेश्चन साथ साथ लगना चाहिए, लास्ट लास्ट में नहीं करना। हर सब्जेक्ट में यही, एक दो चैप्टर हो गया क्वेश्चन देखूँ, फिर एक दो चैप्टर हो गया क्वेश्चन देखूँ, और आगे जाकर फिर तैयारी थोड़ी आगे बढ़ने लगे तब क्या करो, दिन में मान लो आठ घंटे पढ़ रहे हो तो तीन चार घंटे थ्योरी पढ़े, थोड़ी देर ब्रेक लिया, दो ढाई घंटे न्यूमेरिकल पढ़े, दो घंटे ढाई घंटे सवाल लगाए, अगर छुट्टी के दिन पढ़ रहे हो। और बीटेक में कॉलेज के अलावा रेगुलरिटी मेंटेन करना, अगर बीटेक अपीयरिंग बच्चा है तो रेगुलरिटी मेंटेन करना। कॉलेज जितना जाते हो भाई, जितनी अटेंडेंस पूरी करनी है कॉलेज की कर लो, बाकी तुम्हें जितना टाइम मिल रहा है कॉलेज के बाद कम से कम चार घंटा रेगुलर तुम दे सकते हो। अब कहोगे सर चार घंटे रेगुलर ज़्यादा लग रहा है मुझे। जॉब वाले लोग जो तैयारी करते हैं, तुम सोचो वो तो नौ घंटे जॉब करते हैं, जॉब में प्रेशर भी है उनके ऊपर, ट्रैवलिंग भी करते हैं, और तो भी वो कंपटीशन निकालते हैं अगर सिविल सर्विसेज जैसा, तो वो एक ही कारण है कि वो रेगुलर रहते हैं। डिसिप्लिन बहुत ज़बरदस्त होता है उनका, इसीलिए निकालते हैं। अगर वो चार घंटे ही दे पाते हैं तो चार घंटे वो रेगुलर पढ़ते हैं, और तुम अगर BTech second year third year से चार घंटे रेगुलर दे दिए तो बहुत अच्छे लेवल पर हो गए फाइनल ईयर आते आते। भाई जॉब वाला बच्चा जॉब के साथ पेपर निकालता है, सिविल सर्विसेज जैसा एग्जाम निकालता है, वो चार घंटे रेगुलर पढ़ता है, छुट्टी के दिन ज़्यादा पढ़ता है, और जब फाइनल पेपर होने वाला होता है उसके एक दो महीने पहले छुट्टी लेता है, वो ब्रेक करता है उस समय सारी चीज़ों को रिवाइज करने के लिए। ये तरीका है। तो कॉलेज में तो मौज मस्ती घूमना फिरना जो करना है करो, पर चार घंटे पढ़ाई को देने हैं तो देने हैं, फिर उस समय तुम्हें कोई डिस्टर्ब ना करे। और कई लोग होंगे जिनको कुछ काम नहीं है, कुछ पढ़ना लिखना नहीं है, जब तुम पढ़ने बैठे होगे तुमको डिस्टर्ब करने आएँगे, ऐसे लोगों से दूरी बना लेना। और जीवन में बहुत सुखी रहना है तो ना करना सीखना। बहुत लिहाज में पढ़ के मैं मना नहीं कर पाता हूँ सर, अगर तुम्हारा ये एटीट्यूड है तो मना नहीं कर पाते हो, खूब लोग मिलेंगे तुम्हें कि तू तो अपना दोस्त है, तू तो अपना भाई है, रोज तुम्हारा टाइम बर्बाद करेंगे। लास्ट में जब समय निकल जाएगा फिर कोई दोस्त नहीं, कोई भाई नहीं, तुम अकेले, तुम्हारा भविष्य अकेला और आगे अथाह समुद्र।
कहने का मतलब दोस्ती, यारी, भाई सब ठीक है, पर एक लिमिट तक। जब तुम्हारे पढ़ने का समय, उस समय कुछ नहीं। जीवन हर कोई अकेले ही चलाता है, कोई किसी का दुख नहीं बांट लेता और कोई किसी का जीवन नहीं चला चला सकता। तुम ही जिम्मेदार हो अपने अच्छे बुरे के लिए। आज दोस्ती यारी में ज़्यादा पड़ गए तो फिर समय में किसी को आगे जाके नहीं कह पाओगे। सिलेक्शन नहीं होने पर दोस्त को नहीं ब्लेम कर पाओगे, कहेगा तेरे अंदर खुद ही पोटेंशियल नहीं था, वो पट से जवाब दे देगा। फिर तुम्हें लगेगा अरे ये क्या हुआ, ये तो खुद ही मेरा टाइम बर्बाद करता था। तो तुम ना करना सीखो, बहुत सुखी रहोगे लाइफ में अगर ना करना सीख लोगे। किसी को बुरा लगता है लग जाए, अगर तुम्हारा दोस्त होगा और तुम पढ़ रहे होगे तो रूम के बाहर से झांक के चला जाएगा, डिस्टर्ब नहीं करेगा। वो दोस्त होता है जो आज बड़े रेयर है। इक्का दुक्का दोस्त जिंदगी में हो जाए तो तुमसे बड़ा खुशकिस्मत कोई नहीं। पर ज़्यादातर लोग तुम्हारे कंपटीटर होते हैं, ज़्यादातर तुम्हारे कलीग होते हैं और ज़्यादातर अपॉर्चुनिस्ट होते हैं जो तुमसे फ़ायदा लेना चाहते हैं। हार्श ट्रुथ है, पर रियलिटी तुमको ये समझ में आएगी जब जॉब वॉब में चले जाओगे। दोस्त नहीं, हम सोसाइटी में रह रहे हैं, लोगों से मिलना जुलना है, हर कोई हमें दोस्त लगने लगता है। ज़रूरत पड़ने पर कितने याद आते हैं वो दोस्त समझ आएगा तुम्हें। तो इक्का दुक्का दोस्त होंगे, बाकी बाकी मेजॉरिटी जितनी है चारों तरफ कलीग है या अपॉर्चुनिस्ट लोग हैं या कंपटीटर हैं तुम्हारे, तो उनको ना करने में क्या दिक्कत है तुम्हें? वो आज नहीं तो कल तुम्हारा फ़ायदा ही ले रहे हैं, तो उनको नो करने में क्या प्रॉब्लम है? और जो दोस्त होगा वो तुम्हारे नो करने में बुरा मानेगा नहीं, क्योंकि वो दोस्त है। तुम पढ़ रहे होगे कभी डिस्टर्ब नहीं करेगा। कंप्यूटर को कैसे पहचानोगे? जैसे ही पढ़ने बैठोगे तुरंत आएगा, कोई टॉपिक छेड़ देगा, तुम किताब रख के पूछेगा क्या पढ़ रहे हो, तुम कहोगे एफएम पढ़ रहा हूँ। एफएम पढ़ रहे हो, तुम्हारी बस का है, बहुत टफ सब्जेक्ट है। एक बार उसने टफ बोला, फिर दोबारा बातचीत में टफ बोल दिया, और तीसरी बार तुमने भी कह दिया हाँ यार टफ तो है। अब तुमने टफ कह दिया तो टफ हो गया। जिस चीज़ को लाइफ में हमने पहाड़ की तरह मान लिया, वो पहाड़ से भी दो गुना हाइट उसकी बढ़ती है और एक्सपोनेंशियली ग्रो करती है। जिस चीज़ को हम लाइफ में टफ मान लेते हैं उसकी ग्रोथ एक्सपोनेंशियल होती है, फिर वो जीवन भर टफ बना रहता है, फिर हम उससे निकल नहीं पाते। तुमने खुद ही कबूल दिया टफ था, अभी किताब उठाए हो, पढ़ने बैठे हो, दोस्त आके तुम्हारा टाइम बर्बाद कर दिया और टफ कह दिया, तुमने टफ मान लिया, बिना पढ़े टफ मान लिया। ऐसे तुम्हारे गॉसिप डिस्कशन कितने होते होंगे, हॉस्टल वगैरह में रहते होगे तो घंटों घंटों डिस्कशन।